न कोई संघर्ष न कोई तकलीफ, क्या खाक मजा है जीने में। बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब मेहनत की आग लगी हो सीने में। तो मैं आपका बड़ा भाई Nikhil Dhabhai फिर से हाजिर हूं आपके सामने लेकर के एक नया सेशन। और आज हम बात करने जा रहे हैं lecture number 4, motion in a plane, projectile motion. और जैसा कि मैंने आपको बताया ही है कि रिलेटिव मोशन में इसके बाद पढ़ाऊंगा, ठीक है, Projectile के बाद हम रिलेटिव देखेंगे। तो आज का जो सेशन है इसमें हम बात करने जा रहे हैं Projectile from Inclined Plane। आ, ये टॉपिक कई बार बच्चों को थोड़ा सा टफ लगता है, लेकिन ये टफ बिल्कुल भी नहीं है। बस ऐसा सोच है आप लोगों की ये टफ है, टफ इसमें टफ नाम की चीज है ही नहीं, ठीक है। चलिए तो अभी हम बिना देरी किए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के इस सेशन की। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे एक आ, आ, मतलब कॉन्सेप्ट से बोल लीजिए या सवाल कह दीजिए, कुछ भी कह दीजिए इसे। तो यहां क्या दिया गया है, जो पिछले lecture में हमने पढ़ा Projectile from h Height, उसी से रिलेटेड ये चीज है। पिछले lecture में मैंने आपको एक ओवरऑल जो ओवरव्यू ये दिया था कि मतलब ओवरव्यू नहीं, डिटेल में हमने ये चीज समझी थी। ओवरव्यू मैं अभी दे रहा हूं वो ये है कि अगर आप Projectile from h Height करते हैं तो वहां पर बस सिंपल सी बात है यार, आपको एक्स और वाई डायरेक्शन में अलग-अलग इक्वेशन लगानी है, कोई ऐसा स्पेसिफिक फॉर्मूला आपको याद करने की जरूरत नहीं है। बस एक केस में जहां पे हॉरिजॉन्टली उसको प्रोजेक्ट कर दिया था तब आप कुछ ऐसा कह सकते हैं कि हाँ Time of Flight जो है under root of two h by g, और इसी तरीके से Range का तो फॉर्मूला मतलब जगत विख्यात है ही कि वो r is equals to u x into t. खैर यहां पर अभी हमसे पूछा क्या गया है, हमसे ये पूछा गया है कि यार अगर इसको u velocity से प्रोजेक्ट करेंगे तो ये नीचे जाके टकराएगा, टकराते वक्त इसकी स्पीड कितनी होगी भाई। मतलब फाइनली अगर आप देखोगे तो हम ये कह रहे हैं कि ये यहां से गया ऐसा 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 और यहां पे जाके टकरा गया। अब टकरा गया तो इधर इसकी कुछ स्पीड होगी, तुम बोलोगे हाँ सर होगी तो सही, उस पर किसने मना किया नहीं होगी सर, बिल्कुल होगी। तो मैंने कहा यार होगी तो कितनी होगी, तुमने कहा सर देखो ये वाला जो एक्स कंपोनेंट होता है ना ये तो कोई चेंज कर ही नहीं सकता क्योंकि इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है नहीं। मैंने कहा यार बात तो सही कह रहे हो। तो यहां जो गिवन इंफॉर्मेशन है उसके हिसाब से हमारा एक्स कंपोनेंट है कितना, गिवन इंफॉर्मेशन के हिसाब से हमारा एक्स कंपोनेंट है you cos theta. अब तुम बोलोगे कि सर इसको तो कोई चेंज करने से रहा, मैंने कहा यार बात एकदम सही है, ये तो चेंज होने से रहा। कितना आ जाएगा ये सर, you cos theta आ जाएगा। अच्छा बात अगर हम करें इसकी तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा you sine theta, है कि नहीं। लेकिन सर ये जो कंपोनेंट है ना इसमें तो चेंज आएगा क्योंकि यहां पर जो है क्या है, ग्रेविटी है। अब मैंने कहा यार ग्रेविटी है तो उससे क्या फर्क पड़ता है, इक्वेशन ऑफ मोशन है ना अपने पास, वो जिंदाबाद। तुम बोले कि हाँ हाँ बिल्कुल। तो सर यू वाई दे रखा है, अब वी वाई निकालना है और ए वाई भी हमें पता है, ए वाई कितना है, ए वाई है नीचे की तरफ जी।
और डिस्प्लेसमेंट भी हमें पता है वो कितना है, वो है एस वाई, है कि नहीं। तो जब मैं इधर से इधर की बात करता हूं, मतलब ए से बी की बात अगर मैं करता हूं, फ्रॉम ए टू बी, तो ए से बी की जब मैं बात कर रहा हूं तो यहां पर अपने को साफ-साफ ये दिख रहा है कि यहां पर हमारा जो, आ, यू वाई है वो है यू साइन थीटा, ठीक है, ए वाई जो है वो है हमारा जी डाउनवर्ड्स, ये यू साइन थीटा अपवर्ड्स इस पर्टिकुलर केस के लिए। और ऐसे ही हम जो एस वाई की बात करेंगे तो वो आएगा H downwards, vertical displacement from this to this point is ये कितना आएगा, ये आएगा एच। और हमें क्या निकालना है, वी वाई। तो भाई मुझे यू पता है, ए पता है, एस पता है, वी निकालना है, तो थर्ड इक्वेशन लगाऊंगा इसमें, कोई सोच विचार करने की जरूरत नहीं। आगे बढ़ा बढ़ेंगे सीधे सीधे और लिखेंगे कि भाई वी वाई का स्क्वायर इज इक्वल्स टू क्या, यू वाई का square plus two A Y S Y. तो वी वाई का स्क्वायर जो आ जाएगा वो आ जाएगा यू वाई का स्क्वायर जो कि है u square sine square theta, और फिर टू तो माइनस जी और माइनस एच ये प्लस हो जाएगा, और क्योंकि यहां स्क्वायर था तो ये आ जाएगा अंडर रूट, या अगर इसको स्क्वायर में ही रहने देना है तो स्क्वायर में ही रहने दो। तो ये वी वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कि वो टकराते वक्त कितने स्पीड से टकराएगा। तो सिंपल सी बात है यार, स्पीड निकालनी है तो क्या करेंगे, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, और वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना होगा, एक्स कंपोनेंट का स्क्वायर और वाई कंपोनेंट का स्क्वायर, तो ऐड कर दो, रूट ले लो, ठीक है, ले लेते हैं सर। तो यहां से मैंने क्या किया, मैंने जो है रूट ऑफ, मैंने लिखा v x square plus v y square, है कि नहीं। तो हमारे पास जो ये v आएगा, हमारे पास जो ये v आएगा वैल्यूज डालने के बाद, तो यहां अगर तुम देखोगे तो साफ-साफ तुम्हें दिख रहा है कि we x square जो कि है u square cos square theta और वी वाई स्क्वायर जो कि है u square sine square theta plus two g h. तो तुम्हें ये बात समझ में आनी चाहिए, चलो मैं लिख ही देता हूं कि ये u cos theta का स्क्वायर और फिर यहां पर u sin theta का भी स्क्वायर है और प्लस में टू जी एच भी है। अब तुम बोलोगे अरे सर हमको पता है अब क्या करने वाले हो आप, सर आप देखो इन दोनों में से है ना यू स्क्वायर कॉमन निकाल लोगे। मैंने कहा हाँ यार बिल्कुल। और सर यहां से जब मैं कॉमन निकालूंगा तो यू स्क्वायर कॉमन निकालने के बाद अंदर क्या बचेगा, cos square theta plus sine square theta, जो कितना आ रहा है वो आ रहा है वन। मैंने कहा ये बात भी सही है। तो सर यहां पर जो ये स्पीड आई ना आपकी टकराते वक्त, ये आ गई u square plus two g h का अंडर रूट। मैं कहा यार ये भी एकदम सही तुमने सोचा अगर तुम ये रिजल्ट तक पहुंच गए हो, है ना।
तो ये एकदम सही रिजल्ट है। और ये रिजल्ट आपको क्या बता रहा है, ये रिजल्ट ये बता रहा है कि ये जो स्पीड आएगी यहां पर v, ये थीटा पे डिपेंड ही नहीं करेगी, it is independent of theta. मतलब अगर आपको यहां पर, आ, थीटा कितना भी दिया हो, चाहे आप इसको हॉरिजॉन्टल फेंके, वर्टिकल फेंके, डाउनवर्ड फेंके, नीचे ऐसे किसी एंगल से फेंके, ऐसे फेंके, थीटा पे फाइनल रिजल्ट डिपेंड ही नहीं कर रहा है v जो है। तो टकराते वक्त ऐसा नहीं कि बाकी चीज बोलो अरे सर time of Flight तो डिपेंड करेगा ना सर, Maximum Height तो डिपेंड करे, अरे करेगी यार, वो जरूर डिपेंड करेगी, वो किसने मना किया है। मैं सिर्फ बात कर रहा हूं किसकी, इस स्पीड की। तो ये ऐसा समझ लो अपने आप में एक सवाल भी था, है ना। तो ये चीज थोड़ा सा ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं और अब हम शुरुआत कर रहे हैं किसकी, <clears throat> motion on Inclined Plane या projectile motion on inclined plane. Incline plane से क्या मतलब है यार, मान लो तुम पहाड़ वहाड़ पे चढ़ रहे हो, तुम यहाँ हो, तुम्हारा दोस्त यहाँ है, तुम उसने बोला कि यार कोई चीज फेंक के दे, तो तुम क्या करोगे, उसको फेंक के दोगे। अब तुम्हारे लिए तो भाई यही एक लिमिटेशन हो गई ना कि ये प्लेन के अलोंग ही जो है यही तुम्हारे लिए ग्राउंड लेवल है, है कि नहीं। अगर मैं हॉरिजॉन्टली खड़ा रहता, मेरा, मैं यहाँ, मेरा दोस्त यहाँ, तो ऐसा फेंक के इसको देता। अभी मैं यहाँ हूं, मेरा दोस्त यहाँ है, पहाड़ पे चढ़ रहे, तो कुछ ऐसा फेंकते हुए ज-, इसको फेंकोगे तो ये चीज कुछ ऐसा आगे जाके गिरेगी। मतलब यहां से अगर ये प्लेन है अपना, तो तुमने इधर से कोई चीज फेंकी तो ये ऐसे जाएगी, ऐसे करते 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 करते, पहले पूरा Projectile करती, पहले क्या करती, Projectile करती ना ऐसा, बोले हाँ सर करती तो सही, तो अब क्या करेगी, बस वो यहीं पे जाके टकरा जाएगी। सर टकराने के बाद वो उछलेगी नहीं क्या? अरे यार वो टकराने के बाद क्या होगा वो थोड़ी ना हम देखते हैं, टकराने के बाद क्या हुआ वो तो बाद की बातें है, अभी बस टकराने तक की बात हो रही है। तो आपको ये बात समझनी होगी कि जब मैं फेंक रहा हूं तो अभी भी बातें तो वही हो रही हैं, है तो Projectile ही बस, लेकिन वो Projectile अभी यहीं खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि प्लेन हमारा ऐसा था। आई बात समझ में? अब तुम कहोगे हाँ सर आ तो गई, लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर क्या है, इंपॉर्टेंट चीज यहां पर यह है कि इधर हम किसे Range कहेंगे, किसे Maximum Height कहेंगे, क्या time of Flight होगा, उसको थोड़ा देखें। तो यहां बड़े आसानी से आप इस बात को समझ सकते हो कि अगर मैं इस पॉइंट को ओ बोलता हूं और जहां ये टकरा रहा है उस पॉइंट को मैंने कहा बी, तो ऑब्वियसली बात है ये ओबी जो होगा वो आपको देगा Range, क्योंकि आपके लिए अब यही प्लेन है और यहां से आपने यहां फेंका तो वो इतनी दूरी पे जाके गिरा, तो Range जो होती है वो जनरली हमेशा प्लेन के अलोंग निकाली जाती है ना। जब आप एक लेवल से एक ही प्लेन से फेंका आपने और उसी प्लेन पे जब वो गिर जाएगा तब प्लेन के अलोंग जो है वो Range निकाली जाती है। तो इसीलिए मैंने इसको एक्स एक्सिस बोल दिया है। इसको क्या बोल दिया है, एक्स एक्सिस, और इस प्लेन के परपेंडिकुलर को क्या बोल दिया है, वाई एक्सिस। अब जनरली अगर कोई बंदा इस प्लेन पे होगा तो उसके लिए, उसके लिए क्या कहेंगे हम? जैसे मान लो कि मैं अभी इस सरफेस पे हूं, तो और अगर मैं यहां पर इस पॉइंट की बात करता हूं और मैं तुमसे पूछता हूं कि यार ये पॉइंट कितने हाइट पे है, तो तुम बोलोगे सर हाइट के लिए ना ये वाला डिस्टेंस निकाल लो। मैं कहूंगा भाई पागल हो गए। तुम बोलोगे अरे नहीं नहीं, नहीं सर सॉरी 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 ये वाला निकाल लो। मैंने कहा अरे भाई ये भी क्यों? फिर तुम बोलोगे हाँ यार सर सही बात है, हाइट निकालने के लिए तो हमको क्या करना होगा, हाइट निकालने के लिए हमें इस पॉइंट से परपेंडिकुलर डालना होगा प्लेन पे। तो भाई अगर किसी भी प्लेन से किसी पॉइंट का हाइट निकाल रहे हो, कहां से निकाल रहे हो ये इंपॉर्टेंट है, किस प्लेन से निकाल रहे हो ये इंपॉर्टेंट। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन से अगर आपको किसी पॉइंट की हाइट निकालनी है तो उस पॉइंट से वर्टिकल, मतलब वर्टिकली जो सेपरेशन होगा उसकी हम बात करेंगे। और इन जनरल अगर हम बात करें तो वो क्या होगा, परपेंडिकुलर सेपरेशन आपको निकालनी है। अच्छा परपेंडिकुलर सेपरेशन निकालनी है, जी हाँ बिल्कुल। तो Range तो यहां से आपको समझ में आ ही गई है कि Range क्या लेके चलेंगे हम। Range जो होगा वो होगा ये, सर ये अल्फा क्या है थीटा क्या है उस पर मैं आऊंगा अभी। तो Range अपने पास हो गई, यहां से यहां गया तो ये Range. अब जब ये ऐसा ऊपर जा रहा है तो जैसे मान लो पार्टिकल अभी यहां है, तो क्या करेंगे हम, हम यहां से जो है परपेंडिकुलर डालेंगे। तो ये आपको समझना होगा कि ये जो है आपका एक तरीके से क्या है, y coordinate है, और ये क्या है, x coordinate है कि नहीं, बिल्कुल है। और यहां अभी क्या हो रहा है, यहां कुछ ऐसा हो रहा है कि ये इसकी हाइट हो जाएगी। तो बताओ ये सबसे मैक्सिमम कहां आएगा? अब सिंपल सी बात है, जब तक जैसे कि यहां अगर मैं देखूंगा तो इस पार्टिकल के पास एक वेलोसिटी का कंपोनेंट है, सॉरी वेलोसिटी है इस डायरेक्शन, तो उसका एक कंपोनेंट एक्स डायरेक्शन में भी आएगा और एक एक कंपोनेंट वाई डायरेक्शन में भी आएगा, एक एक्स में भी आएगा एक वाई में भी आएगा। तो जब तक वाई कंपोनेंट रहेगा तब तक वाई बढ़ता जाएगा। तो वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट जब तक रहेगा तब तक वाई बढ़ेगा। तो साफ साफ यहां से पता लग जाता है कि ये अपने Maximum Height पे कब पहुंचेगा। ये Maximum Height पे तब पहुंचेगा जब इसकी वेलोसिटी जो है, ध्यान से सुनना, जब इसकी velocity parallel to x axis आ जाती है और इसका y component जो है वेलोसिटी का वो जीरो हो जाता है। अब y जो है वो मैं प्लेन के परपेंडिकुलर ले रहा हूं, मतलब सेम वही कहानी है कि करना क्या है अपने को, अपने को जो है v y जो है ना उसको जीरो करना है। तो ये जो होगा ये कहा जाएगा Maximum Height. यहां से यहां जाने में जो टाइम लगेगा उसे कहा जाएगा time of flight. अल्फा क्या है? अल्फा हमारे पास है इंक्लिनेशन ऑफ द प्लेन, कि कितना वो इंक्लाइंड है। तो alpha is inclination of plane.
आई बात समझ में? थीटा क्या है? थीटा आपको दिख ही रहा है, वो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है। तो angle of projection, angle of projection कहां से? तुम बोलोगे सर ये प्लेन से एंगल लिया है, हॉरिजॉन्टल से लिया है, तो मैंने प्लेन से लिया है, फ्रॉम प्लेन। अब ये जरूरी नहीं है कि आपको एंगल प्लेन से ही दिया जाए, हो सकता है आपको ये एंगल हॉरिजॉन्टल से भी दे दिया जाए, तो आप हॉरिजॉन्टल के हिसाब से भी बात कर लीजिए, उसमें कोई बड़ी बात नहीं। क्लियर? तो ये अपना अल्फा, ये अपना थीटा, और यू क्या है? यू आपकी वही, यू है आपकी वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन। यू क्या है? यू है वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन। क्लियर? अब आप यहां पर एकदम तैयार है चीजों को निकालने के लिए, बस ध्यान ये रहेगा कि हमारे लिए अब ये पिक्चर कुछ ऐसी हो गई, इसको ऐसा रोटेट कर दो, ऐसा रोटेट कर दो, तो ये एक्स और ये वाई है ना। अब थोड़ा सा हमें ध्यान देना पड़ेगा वापस से कि यहां पर क्या-क्या पहले जैसा है और क्या-क्या कुछ नया आ गया है। पहले जैसा क्या-क्या है और क्या-क्या कुछ नया आ गया है। तो सर पहले जैसा क्या-क्या है जरा बताएं आप। यार एक चीज बताओ, मैंने आपको क्या बोला था? सर पता नहीं क्या बोला था। तो सुनो, मैंने ये कहा था कुछ भी कर लो, ठीक है ठीक है, मान लिया ये प्लेन था, लेकिन एक्चुअली है तो वही Projectile. ये प्लेन नहीं होता तो वो ऐसा आगे जाता, आगे जाता तो इतना हिस्सा हट गया है, इतना हिस्सा अब हमको दिख नहीं रहा है क्योंकि वो यहीं पे जाके टकरा गया। तो अगर ये प्लेन नहीं होता तो इसका मोशन यहां से यहां तक जो जैसा था वैसा अभी भी है। हाँ सर बात तो आप सही कह रहे हैं। तो अगर मैं कुछ ऐसा कह दूं आप क्या यारो यहां पर इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो है वेलोसिटी का वो कभी चेंज नहीं होगा, तो बिल्कुल उसमें कोई दो राय नहीं। आप यहां पर अगर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालना चाहते हैं, और हॉरिजॉन्टल का मतलब एक्स डायरेक्शन वाला नहीं होता, हॉरिजॉन्टल का मतलब हमेशा ये होता है, वर्टिकल का मतलब हमेशा ये होता है। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी ये आपका क्या रहेगा, ये अभी भी कांस्टेंट ही रहेगा, remains constant, and that is for this case. यहां पर ये आ जाएगा u cos theta plus alpha, खत्म, है ना। इतनी सी बात थी ये, मेरे हिसाब से ये समझ में आया होगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। U cos theta plus alpha, ये आपका आ गया क्या, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। तुम बोलोगे हाँ सर, तो सर आप ये कहना चाहते हो कि अगर मतलब वेलोसिटी अगर इस जगह पर, यहां वाले जगह पर मैं देखूं तो ये वाला कंपोनेंट जो आएगा वो हमें पता है, हाँ बिल्कुल, कितना है सर? आ, वो है अपने पास u cos theta plus alpha, है कि नहीं? अच्छा सर तो एक बात बताओ, मैंने कहा हाँ यार पूछो, ये सिर्फ यही होगा कि हर जगह, हर जगह, हर जगह वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इज सेम। तो अगर मैं तुमसे ये वेलोसिटी पूछना चाहूं, बताओ ये वेलोसिटी कितनी होगी? क्या थोड़ा बहुत सोच सकते हो? प्लीज सोचो, अब वो समय आ गया है जब तुमको सोचनी पड़ेंगी चीजें, है ना। तो यहां पर थोड़ा सा सोचो और विचार करो कि ये वाला एक वेलोसिटी मुझे निकालनी है। अब अक्सर बच्चे गड़बड़ क्या करते हैं, उनको ये नहीं पता रहता है कि कौन रिजल्टेंट है, भाई किसका कंपोनेंट लेना है, इसका कंपोनेंट इधर लिखूं कॉस के इसका कंपोनेंट इधर लिखूं कॉस। तो मैं पूछ रहा हूं रिजल्टेंट कौन है? रिजल्टेंट ये है कि ये है? सोच समझ के बोलना। रिजल्टेंट कौन है? पार्टिकल ऐसा जा रहा है और अभी सारी वेलोसिटी इस तरफ बची है, तो ये रिजल्टेंट है। तो इसको हम नाम दे देते हैं, इस पॉइंट को ये ओ, इसको मैं ए नाम दे देता हूं, उसको बी बोला था ना मैंने। तो आप ये बात को समझो, एट पॉइंट कौन सा, at point B, oh sorry, at point A, A point पे जब आप देखते हो तो नेट वेलोसिटी जो है वो ये है वीएक्स, है कि नहीं? तो आपका जो ये एंगल है, ये एंगल अल्फा आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि ये प्लेन के अलोंग है और ये हॉरिजॉन्टल है, तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल अल्फा। तो वीएक्स, ध्यान से सुनना, तो जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिखा जाएगा वेलोसिटी का, वो लिखा जाएगा वीएक्स कॉस अल्फा, या मैं इसको ऐसा भी कह देता हूं कि वेलोसिटी एट ए पॉइंट, सीधे सीधे मैं इसको क्या लिख देता हूं, वेलोसिटी एट ए पॉइंट। क्यों? क्योंकि this is the total velocity. तो velocity at A point into cos alpha is equals to कितना आ गया, वीएच। और वीएच तो हमेशा क्या रहेगा, u cos theta plus alpha. ये मैं कुछ ऐसी बातें बता रहा हूं जो कि आपको काफी मदद करेंगी, है ना। अब इसको रटना नहीं है कि तुम रट के बैठ जाओ इसको कि सर ये रटने, अरे रटने के लिए नहीं बताया भाई, ये कंसेप्ट समझाया है, एक कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग आपको बताइए कि यहां अगर मान लो वेलोसिटी पूछ ले तो ये कितना इंपॉर्टेंट है ये चीज। कौन सी चीज? ऑब्वियसली आपके पास ये वेलोसिटीज को फाइंड आउट करना और उससे इंपॉर्टेंट इस चीज को, मैंने कहा था ना ये Projectile में बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट चेंज नहीं होता है, तो काफी जगह बड़ा इजीली आपको क्या होगा, वेलोसिटीज मिल जाएंगी। तो बड़े आसानी से आप ये वेलोसिटी लिख सकते हो यहां पर, बड़े आसानी से, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो ये कहानी हो गई पॉइंट ए की।
सर बी पॉइंट पे भी टकराते हुए कुछ ऐसा ही तो हो रहा होगा, चलो बात करते हैं, लेकिन इसको करते हैं हम डुप्लीकेट पहले स्लाइड को, है ना, और इस पूरे मामले को इधर से करते हैं रब। एक मिनट, तो, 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 तो ठीक है, तो वो तो हमने देख ही लिया। तो ये बात को थोड़ा सा समझते हुए चलना आप, है ना। तो हम क्या कह रहे हैं यहां कि ये जो है कुछ ऐसा गया इधर से और ये ऐसा जाता आगे तक, लेकिन वो यहीं जाके टकरा गया बस। जस्ट अ मिनट, ठीक है। अब सुनो बात, अब बात ये है यहां पर कि हमने कुछ ये चीज तो देख ली, लेकिन ये एक्स डायरेक्शन है तो यहां हम क्या वापस से वही चीजें नहीं देखेंगे कि एक्स के अलोंग और वाई के अलोंग? सर क्यों? इसीलिए क्योंकि मुझे प्लेन के अलोंग Range निकालनी है तो ये डायरेक्शन लेनी होगी, Height निकालनी है तो ये डायरेक्शन लेनी होगी, तो हम दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन ये एक्स और वाई ले लेंगे। तो आपका सबसे पहला काम होगा वेलोसिटीज को भी रिजॉल्व करना। तो इधर इसका वेलोसिटी का अगर यहां देखोगे तो ये रिजल्टेंट है, तो इस रिजल्टेंट का कंपोनेंट एक आएगा इधर, एक आएगा इधर। तो ये वाला जो कंपोनेंट आएगा इसको मैंने कह दिया यू वाई, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा you sine theta, और ये कंपोनेंट कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा you x, कितना आएगा you cos theta. यहां पर लेकिन एक्सेलरेशन के साथ भी कुछ खास हो रहा है, क्या? Acceleration due to gravity is not along x और वाई, ये वर्टिकली डाउनवर्ड्स है। तुम बोलोगे हाँ सर ये वर्टिकली डाउनवर्ड्स है। तो यहां अगर मैं आपसे पूछूं कि यार इसके अलोंग मतलब प्लेन के परपेंडिकुलर जो कि वाई एक्सिस है और प्लेन के पैरेलल जो कि आपका एक्स एक्सिस है, कंपोनेंट्स क्या होंगे? तो दो चीजें मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि दो लाइंस के बीच का, दो चीजें क्या, एक चीज मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि दो लाइंस के बीच में जो एंगल होता है वही उनके परपेंडिकुलर के बीच में होता है। तो यहां पर यह एंगल अल्फा है, तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि यहां अपना ये जो है 90 है तो ये 90 माइनस अल्फा होगा। देखो ना ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, तो ये 90 माइनस अल्फा होगा, ये 90 माइनस अल्फा होगा, ये पूरा 90 है तो ये फिर अल्फा होगा। कौन सा? ये वाला एंगल क्या होगा? अल्फा। तो मैंने क्या बताया, यहां से क्या निकला, बहुत ही बेसिक सी ज्योमेट्री अगर मैंने लगाई तो ये वाला एंगल क्या निकल रहा है आपका, वो निकल जा रहा है अल्फा। जो डायरेक्टली मैंने कैसे बता दिया था, दो लाइंस के बीच में जो एंगल है वही उनके परपेंडिकुलर के बीच में एंगल होगा। ठीक है, अब सुनो, जी का ये वाला कंपोनेंट कितना आएगा भाई साहब?
G का ये वाला कंपोनेंट जिसको मैं ए वाई भी कह सकता हूं वो आएगा जी कॉस अल्फा, और जी का ये वाला कंपोनेंट, अब सर ये वाला कैसे ले रहे हो यार, रिजल्टेंट के हमेशा कंपोनेंट लिए जाते हैं, तो जी का ये वाला कंपोनेंट वो आ जाएगा कितना, जी साइन अल्फा। तो ये अपने पास एक्सेलरेशन हो गया y direction, sorry x direction. तो एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन पता है, वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन पता है। तो अब अगर मैं तुमसे यहां पूछूं क्या यहां पर ये एक्स डायरेक्शन वाला कंपोनेंट जो है वो कांस्टेंट रहेगा क्या, है ना। अच्छा एक चीज मैं और बताना चाहूंगा, यहां पर आपको पहले इसको समझ लो, ऐसा नहीं कि सर आप क्वेश्चन तो कराओ, इतना टाइम हो गया, कितना टाइम हो गया, 22 मिनट हो गए भाई साहब, सर आपने क्वेश्चन ही नहीं करवाया। अरे समझो इसको पहले, हो क्या। तो इस डायरेक्शन में आपकी क्या है, वेलोसिटी, इस डायरेक्शन में आपका क्या है, एक्सेलरेशन। तो अब मैं पूछ रहा हूं कि जब एक्स डायरेक्शन में आपका एक्सेलरेशन आ चुका है तो क्या इस बार एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी कांस्टेंट होगी? तुम बोलोगे सर कैसे हो सकती है, जब एक्सेलरेशन है ऑलरेडी तो कैसे वेलोसिटी कांस्टेंट हो सकती है? तो बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं कि एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी इस बार कांस्टेंट नहीं रहेगी, है ना। तो ऐसा भूलकर भी मत सोचना, इस पॉइंट पे जो वेलोसिटी रहेगी वो you cos theta होगी। भाई वो मैं बता चुका हूं वो कितनी होगी, वो कुछ ये आ रही है, देखो कितना अजीबोगरीब आ रहा है, लेकिन आ रहा है, रटना नहीं है इसको, लिख देता हूं भाई, रटना नहीं है, पता लगे रट के बैठ जाओ। यहां this is only I am giving you a concept, तो कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग है ये, कॉन्सेप्ट समझो, रटो मत। आई बात समझ में, आगे बढ़ते हैं। तो यहां, यहां अभी हमने बात कर ली, तो अब हम बात कर लेते हैं पहले तो वाई डायरेक्शन की और एक्स डायरेक्शन की। तो सबसे पहले हमारे पास एक्स डायरेक्शन में, वैसे मुझे ये चीज लिखने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन just to give you an idea I am writing these things. तो यहां पर you x की वैल्यू कितनी है? तुम कहोगे सर you x की वैल्यू तो you cos theta है। मैंने कहा यार बिल्कुल सही। अब मैंने कहा यार ए एक्स कितना है? तुम कहोगे सर ए एक्स जो है वो जी साइन अल्फा है। आ, सर लेकिन एक चीज, मैंने कहा हाँ यार बिल्कुल पूछो सर डायरेक्शन का क्या? तो मैंने कहा यार अगर तुम इस डायरेक्शन को पॉजिटिव ले लेते हो तो ये नेगेटिव ले लेना, और ये अगर नेगेटिव ले लेते हो तो ये पॉजिटिव ले लेना, सिंपल, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, है ना। तो अगर मैंने ये वाले डायरेक्शन को पॉजिटिव ले लिया है तो ये वाली डायरेक्शन कैसी आ जाएगी, नेगेटिव, इसलिए एक्सेलरेशन मैंने नेगेटिव दिखा दिया, ठीक है। दूसरी बात, अब यहां पर अगर आपसे कोई पूछे कि मुझे फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दी तो लगाओ, सर मुझे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लगानी है, लगाओ।
और सर मुझे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन भी लगानी है, तो लगाओ यार, किसने मना किया सर, लेकिन ये पता कैसे लगेगा कौन सी इक्वेशन कब लगानी है? यार ये तो हम मोशन इन वन डी में ही देख चुके हैं। बहुत ही बेसिक सा सवाल है, सिंपल सी चीज है। जब आपको, अ, कुछ गिवन एक फॉर्मूला है, उसमें जो पूछा है, जैसे आप पूछ रहा है कि टाइम बताओ, अब टाइम बताने के लिए तुम बोल रहे हो सर मैं तो थर्ड इक्वेशन लगाऊँगा, जब थर्ड इक्वेशन में टाइम है ही नहीं तो क्यों मैं थर्ड इक्वेशन लगाऊँगा, मैं फर्स्ट और सेकंड पे जाऊँगा। आई बात समझ में? ठीक है सर, थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है आप जो कहना चाह रहे हो, है ना। लेकिन सर अभी वाई डायरेक्शन की भी बात कर लीजिए। चलो तो वाई डायरेक्शन की भी बात करते हैं। तो वाई डायरेक्शन की बात यार एक बार है ना, मेरे को एक बार और इसको वो करना पड़ेगा ना, डुप्लीकेट मारना पड़ेगा इसका, बहुत बड़ी कॉपी है। हाँ, तो अभी हम बात कर लेते हैं वाई डायरेक्शन की। तो वाई डायरेक्शन में अगर हम बात करें, वाई डायरेक्शन में हम बात करें तो वाई डायरेक्शन में क्या हो रहा है? वाई डायरेक्शन में हमारे पास क्या-क्या चीजें दी गई हैं? हमको दिया गया है यू वाई, वो है u sin theta, इसके अकॉर्डिंग इसको ऊपर ले लिया, और ए वाई वो है हमारे पास माइनस का जी कॉस अल्फा, क्योंकि ये नीचे ले लिया मैं, है ना। और ऐसे ही फिर अब हम जब बात करेंगे तो आप समझो कि जब पार्टिकल यहाँ है तो ये y coordinate है और ये x coordinate है, तो वो हम जानते ही हैं। तो इक्वेशन ऑफ मोशन जब आप लगाने बैठोगे तो वही सेम चीजें कि vy is equals to uy plus a y t, ठीक है। ऐसे ही, uh, displacement in y direction is what? It is u y t plus half a y t square. इसके अलावा भी और इक्वेशंस होती हैं, वो भूलना मत, जो मैंने लिखवाई हैं वो सब यहाँ लग जाएँगी। और ऐसे ही आपके पास वी वाई का square is equals to u y का square plus two a y, ओ वाह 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 वाह, टू ए वाई और एस वाई जिसको मैं वाई लिख सकता हूँ। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अलग-अलग डायरेक्शन में एक्स और वाई में इक्वेशन लगाएँ और जो चीज पूछ रही है वो निकालें एकदम आराम से, ठीक है। तो ये अपना अप द इंक्लाइन की कहानी <clears throat> अभी तक कुछ इस प्रकार चल रही है। तो अभी तक मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला है कि आपको ये याद रखना है या वो याद रखना है, मैंने सिर्फ कंसेप्ट्स की बात बताई है। अब हम बात करेंगे कि हमें क्या याद रखना है, तो इसकी अब हम जरूर बात करेंगे कि हमें क्या याद रखना है। तो अब इस पे थोड़ा सा ध्यान देने लग जाना जो अब मैं बात बताने जा रहा हूँ। तो क्या बात बताने जा रहा हूँ मैं, मैं कहने जा रहा हूँ कि अब यहाँ पर मान लीजिए मुझे time of Flight पता करना है, तो उससे पहले मैं जस्ट एक कंसेप्ट आपसे पूछना चाहूँगा कि जब ये वाला कंपोनेंट आपके पास कितना है, यू वाई है, जिसको u sin theta कहा है मैंने, और यहां पर जब वो टकरा रहा है तो वो ऑब्वियसली टकराते वक्त उसका कुछ कंपोनेंट होगा वी वाई। ध्यान से सुनना, इधर क्या पता वी एक्स हो ना हो, वो एक अपने आप में एक अलग बात, क्योंकि एक्सेलरेशन इस तरह पे तो हो सकता है कि वी एक्स खत्म हो गया हो, वी एक्स किसी और डायरेक्शन में भी हो, वो अपने आप में एक अलग बात है। लेकिन वी यू वाई इधर है तो वी वाई इधर होगा ही होगा टकराते वक्त। अब मैंने क्या कहा, मैंने यहां से आपसे एक बहुत ही सिंपल सी चीज पूछी कि यार बताना ओ से जब मैं बी गया तो वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना है। कहां से कहां तक की बात कर रहे हैं, ओ से बी की। What is the displacement in Y direction? तुम कहोगे सर वाई डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है वाई कोऑर्डिनेट। तो जैसे मैं ऊपर जा रहा हूं वाई कोऑर्डिनेट बढ़ रहा है, यहां मैक्सिमम है, फिर वो कम होते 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 वापस जीरो हो गया। तो डिस्प्लेसमेंट इन वाई डायरेक्शन का मतलब ही क्या है, वाई कोऑर्डिनेट, मतलब वो कितने हाइट पर है प्लेन से। डिस्प्लेसमेंट इन वाई डायरेक्शन का क्या मतलब है कि वो प्लेन से कितनी ऊंचाई पर है। तो जब वो यहां गिर गया तो प्लेन से ऊंचाई कितनी हो गई उसकी, जीरो। तो ओ से बी तक की जब आप बात करते हो यहां पर, तो आपको यह समझना चाहिए कि एस वाई क्या आ चुका है, जीरो। और यहां से अगर मैं लगाऊंगा कौन सी equation, third equation of motion, तो साफ साफ मुझे क्या दिख रहा है, मुझे यहां पर दिख रहा है कि ये चीज क्योंकि एस वाई जीरो है तो ये जीरो हो चुकी है, और V Y is equals to आ चुका है यू वाई। वी वाई जो है वो यू वाई के इक्वल आ चुका है। मतलब ये वापस वही कहानी हो चुकी है कि जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होता है, याद है ग्रेविटी में मोशन इन वन डी में फ्री फॉल जब हमने देखा है, एक मोशन अंडर ग्रेविटी जब हमने देखा है, जितने वेलोसिटी से ऊपर फेंकते हो उतनी वेलोसिटी से वो नीचे आता है सेम लेवल पर, जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है। तो अगर आपने उसके अपोजिट वेलोसिटी दी तो वापस उसी पॉइंट पे जब वो आएगा, उसी लेवल पे जब वो आएगा, तो वेलोसिटी या स्पीड सेम रहेगी। यहां पर भी कुछ ऐसा ही है, ये सेम लेवल है। तुम बोलोगे सर कहां है सेम लेवल, अरे प्लेन के अलोंग है ना भाई, प्लेन के अलोंग है। हम इसको ऐसा देख रहे हैं कि नहीं? तो इस डायरेक्शन की जब मैं बात कर रहा हूं, जैसे मैं हॉरिजॉन्टल लेवल की बात करता था, हॉरिजॉन्टल लेवल की, तो कौन से कंपोनेंट, वर्टिकल कंपोनेंट्स इक्वल हो जाते थे सेम लेवल पे। तो यहां पर अगर मैं इस प्लेन के अलोंग जो लेवल आ रहा है इसकी बात कर रहा हूं, तो यहां पर भी इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स इक्वल हो जा रहे हैं। मतलब तुम बिल्कुल ऐसा कह सकते हो कि यहां पर दो पॉइंट, जितनी वेलोसिटी इसकी ऊपर उतनी वेलोसिटी इसकी नीचे, ऐसा सेम यहां बोल सकते हो। तो यहां ये बात ध्यान रखना, ये जितनी वेलोसिटी है ये भी उतनी की उतनी एग्जैक्ट वेलोसिटी होगी। ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखनी है। और अब इसको एक, अ, मतलब एक ही चीज में मत बांधो, ये याद रखो कि एक्सेलरेशन कहीं भी होगा तो उसके अपोजिट अगर वेलोसिटी है तो अगर वो वापस घूम के उसी पॉइंट पे आता है या उसी लेवल पे आता है तो क्या होगा, वेलोसिटी सेम हो जाएगी, स्पीड सेम हो जाएगी।
वेलोसिटी से मतलब स्पीड सेम हो जाएगी। तो ये v y is equals to u y आएगा। तो अब मैं बात करने जा रहा हूं किसकी, Time of Flight की। तो लो भाई साहब, अब मैं बात करने जा रहा हूं किसकी, Time of Flight. Time of Flight निकालने के लिए मैंने जो पसंद की वो डायरेक्शन है कौन सी, वाई डायरेक्शन, और मैंने उसमें इक्वेशन लगाई v y is equals to u y plus a y और टी। अब पता है Time of Flight की बात हो रही तो ऑब्वियसली जीरो से बी तक की बात होगी, इसमें कोई दो राय तो है नहीं। जीरो से बी तक की बात होगी तो वी वाई कितना है, वी वाई है अपने पास u y with a negative sign, क्योंकि वो ऐसा नीचे आ रहा है, तो ये डायरेक्शन नेगेटिव तो ये पॉजिटिव। समझते हो बात, क्योंकि आप इस डायरेक्शन में बात कर रहे हो तो एक को पॉजिटिव और एक को नेगेटिव लेना पड़ेगा, तो माइनस का यू वाई, और ऐसे ही ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा यू वाई। ए वाई क्या लिखा जाएगा, ए वाई होगा इस डायरेक्शन का एक्सेलरेशन, जिसको हम लिखेंगे माइनस का जी, कितना था, कॉस अल्फा। याद है क्या, याद है क्या ए वाई, ठीक है। अगर तुम्हें इसमें परेशानी है तो तुम इसको सिर्फ जी वाई लिख दो, सिर्फ जी वाई लिख दो, वाई डायरेक्शन की ग्रेविटी, और Time of Flight अपने पास ये आ गया। अब जरा देखो इधर Time of Flight का फॉर्मूला क्या आ रहा है, सॉल्व करने पर ये आ जाएगा two u y by g y. ये वही फॉर्मूला है जो आपने मोशन इन वन डी में, मोशन इन सॉरी क्या बोलते हैं यार इसको, motion under gravity, motion under gravity में ये फॉर्मूला आपको मैंने सिखाया था, वही फॉर्मूला अभी तक चल रहा है, तो इसलिए इसी तरीके से याद रख लो। आप जानते हो कि यू वाई कितना है, आप जानते हो जी वाई कितना है, है ना, तो इस तरीके से इसको याद रख लो। यू वाई है ये कंपोनेंट, जी वाई है ये कंपोनेंट, खत्म। अब यहां पर तुम हाफ Time of Flight की भी बात करोगे। हाफ Time of Flight यहां वही जीरो से ए तक की बात होगी, तो जब आप यहां पर जीरो से ए तक की बात करेंगे तो आपको जो टाइम मिलेगा वो आधा आएगा पूरे Time of Flight का, और ये आप खुद निकाल लेना, ये आपके पास आ जाएगा u y by g y. कुछ खास नहीं, बस v is equals to u plus a t में वी वाई जो है उसको क्या लिख देंगे, जीरो लिख देंगे। तो ये कहानी हो गई किसकी, Time of Flight की। Time of Flight के बाद जो बारी आएगी, नंबर आएगा, वो आएगा किसका, Maximum Height का। तो Maximum Height की भी बात कर लेते हैं। तो Maximum Height जब हम देखेंगे तो Maximum Height में ऐसा क्या खास है? Maximum Height में सिंपल सी बात है कि कहां तक की बात हो रही है भाई, यहां तक की बात हो रही है, ये वाला पॉइंट, तो ए पॉइंट तक की बात हो रही थी साहब, है ना। तो ए पॉइंट तक की बात अगर हो रही है तो निकालिए आप कहां से कहां तक, ओ से ए तक की मैं बात कर रहा हूं, और मुझे हाइट निकालनी है, मतलब वाई कोऑर्डिनेट निकालना है। क्या निकालना है, वाई कोऑर्डिनेट। तो मैं कौन सी इक्वेशन लगाऊंगा, ऑब्वियसली मैं थर्ड इक्वेशन लगाऊंगा इन वाई डायरेक्शन, क्योंकि मुझे वी वाई पता है, मुझे यू वाई पता है, मुझे ए वाई पता है, और मुझे एस वाई निकालना है। तो वी वाई है आपका जीरो, क्योंकि जैसे ही वो Maximum Height पे पहुंचेगा तो वाई कंपोनेंट खत्म हो चुका होगा।
और ऐसे ही यू वाई आपका, उसको मैं यू वाई ही लिख रहा हूं, ए वाई जो है वो आपका है माइनस का जी वाई, और एस वाई उसको मैंने कह दिया एच मैक्स प्लस का, क्योंकि वो ऊपर की तरफ है। तो यहां से जो आपका Maximum Height का जो फॉर्मूला आ रहा है वो आ रहा है यू वाई का square by two G Y. अब हालांकि ये बात अलग है कि इसको आप ऐसा लिखना पसंद करते हैं तो आप करें, लेकिन मैं प्रेफर नहीं करूंगा क्योंकि मैंने यही फॉर्मूला याद रखा हुआ है और मैं यही याद रखूंगा, है ना। ऐसे ही Time of Flight में भी आप क्या कर सकते हैं, ऐसे ही Time of Flight में भी आप यू वाई और जी वाई की वैल्यू को रख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास जो है Maximum Height का फॉर्मूला आ गया। तो अब तुम कहोगे सर ये तो बिल्कुल as it is ground to ground projectile वाले फॉर्मूलेज ही हैं। हाँ, बस कंपोनेंट जो है वो चेंज हो गए हैं, लेकिन फॉर्मूला वाई और जी वाई के टर्म्स में तो वही आ रहा है, बिल्कुल वही आ रहा है। तो ये याद रखना, याद रखना ना ये चीज। अब एक सवाल देख लेते हैं। तो सवाल हमें क्या कह रहा है कि भाई find Time of Flight, Maximum Height, range. अब तुम कहोगे सर Range तो आपने निकलवाई ही नहीं, तो रुको भाई रुको, Range पे भी मैं आऊंगा। <clears throat> सबसे पहले इसको देख लेते हैं क्या क्या कहा गया है। Time of Flight और Maximum Height पे ही चर्चा की जाए पहले, Range की अभी हम बात करेंगे। तो Time of Flight और Maximum Height, तो सबसे पहला काम क्या है, सबसे पहला काम है कि कंपोनेंट्स लेना। तो लो साहब ये कंपोनेंट ले लिए, तो एक इसका इधर जो कंपोनेंट आएगा ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ten root two cos forty five. उम्मीद है ये समझ में आ रही होगी बात, इससे ये कटेगा तो ये टेन ही आ जाएगा। तो मैं यहां पर लिख देता हूं कि भाई you x की जो वैल्यू है वो कितनी आ रही है, वो आ रही है टेन। ऐसे ही यू वाई भी जब आप निकालेंगे तो यू वाई भी आपका टेन आ जाएगा, क्योंकि ये ten root two sine forty five, root two से साइन फोर्टी फाइव कट जाएगा क्योंकि sine forty five one by root two होता है। तो ये टेन, ये भी टेन, क्लियर। अब आपसे पूछा भाई साहब Time of Flight कितनी होगी, हाँ तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इसके भी कंपोनेंट्स ले लेते हैं। तो ये कितना था, ये एक्सेलरेशन दस आएगा इधर, जी जो आएगा वो कितना आएगा दस। तो ये वाला जो कंपोनेंट है ये कितना है, ये है जी कॉस थर्टी सेवन, जी कॉस थर्टी सेवन। कॉस थर्टी सेवन कितना होता है, वो होता है फोर बाय फाइव। तो ये आपके पास आ जाएगा आठ और ये आ जाएगा आपके पास छह। कैसे, जी साइन थर्टी सेवन, जी कॉस थर्टी सेवन, जी साइन थर्टी सेवन। साइन थर्टी सेवन आपके पास कितना आता है, साइन थर्टी सेवन जो आता है वो आपके पास, इसको यार थोड़ा दूर लिख लेते हैं, तो यहां पर ये जो है वो आ जाएगा अपने पास दस, you x आ जाएगा दस। तो साइन थर्टी सेवन आपके पास जो आ जाएगा वो आ जाएगा छह। ये क्या है, ग्रेविटी किस डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में। ये क्या है, ग्रेविटी किस डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में। अब कुछ खास नहीं करना है, कंपोनेंट्स लिए बस मैंने, कॉस थर्टी सेवन, साइन थर्टी सेवन, बस कुछ खास नहीं। हाँ तो बोलोगे सर ये कब सिखाया आपने, मैथमेटिकल टूल्स में वेक्टर पढ़ा है तब सिखाया है, ठीक है। तो चीजों को अगर आप रेगुलरली अटेंड करते आ रहे होंगे, बाकी ये बहुत आसान है। अब, अब हम क्या करने जा रहे हैं, Time of Flight निकालने जा रहे हैं। तो Time of Flight जब आप देखोगे तो Time of Flight आप क्या लिखोगे, सीधे सीधे सिंपल सा फॉर्मूला है two U Y by G Y.
अब यू वाई कितना है भाई साहब? यू वाई है दस और जी वाई कितना है वो है आठ। तो यहां से जो आपका आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा दस बाय चार सेकेंड्स, है ना। 2.5 सेकेंड्स जो है इसका time of Flight रहेगा। अच्छा sir Maximum Height, Maximum Height है सिंपल, Maximum Height में क्या दिक्कत है? Maximum Height के अंदर हम बोल देंगे कि भाई यू वाई का स्क्वायर बाय टू जी वाई, तो यू वाई का स्क्वायर ये आ जाएगा टेन का स्क्वायर बाय टू और जी वाई वो आ जाएगा एट। सर आप साइन क्यों नहीं डाल रहे प्लस माइनस? अरे भाई ये फॉर्मूला जब निकाला है तो साइन के साथ डाल के ही वैल्यूज को निकाला गया है, तो यहां दोबारा से साइन डालने की जरूरत नहीं है नेगेटिव करके। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है, और बाय सिक्सटीन। क्लियर है ये चीज, ठीक है। अब जो जैसा लिखना है वैसा ऐसा देख लो यार, है ना भाई। तुम्हें कहना है कि भाई फोर फोर जा सिक्सटीन और ये फोर ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव बाय फोर मीटर्स, ठीक है, जो भी आ रहा है। सर Range कैसे निकालेंगे? Range के लिए ऑब्वियसली जी हाँ एक फॉर्मूला है सर, Range का तो फॉर्मूला होता है, आपने फॉर्मूला नहीं पता है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि यार तुम हमेशा खुद को एक फॉर्मूले में क्यों बांध लेते हो? क्या यहां पर फॉर्मूला याद करने की जरूरत है क्या? हाँ हमने तो ऐसे ही पढ़ा है सर, जब पढ़ा है तो जरूरत नहीं है। क्या यहां मैंने कोई नया फॉर्मूला सिखाया time of Flight और इसके लिए Maximum Height के लिए? नहीं, वही फॉर्मूला था। तो Range के लिए भी क्यों मैं कोई नया फॉर्मूला सीखूं? हाँ ये अलग बात है, याद रख लोगे तो अच्छी चीज है। और सच्ची बात बताऊं तो मुझे भी याद नहीं रहता, मुझे भी थोड़ा सोचना पड़ता है, चार पांच सेकंड सोच के फिर मैं वो फॉर्मूला लिखता हूँ, है ना। वो फॉर्मूला मुझे याद नहीं है। तो सर क्या करते हो आप जनरली? तो वैसे तो क्वेश्चंस आते हैं तो वो फॉर्मूला यूज करता हूँ ऑब्वियसली, मैं चार पांच सेकंड लगता है, लेकिन बिना उस फॉर्मूले के भी काम हो सकता है सर। लेकिन कैसे हो सकता है ये तो हमको समझ ही नहीं आई बात, कैसे हो सकता है। तो यार मुझे जरा एक चीज बताओ, मैं अगर इसको मैं यहां लिख लेता हूं just for calculation of the Range, है ना, सिर्फ और सिर्फ Range को कैलकुलेट करने के लिए मैं एक बात बोलता हूं। वो बात क्या है, अगर मेरे पास, या मैं इसको यहीं लिख दूं क्या, यहीं कैलकुलेट कर दूं। अगर मेरे पास ये चीज दी गई है, तुम बोलोगे हाँ दी गई है, और तुम्हारे पास time of Flight पता है, पता है क्या? हाँ सर पता है। तो मुझे एक चीज बताओ कि अगर ये यहां से ऐसा उछलते हुए जाएगा और यहां कहीं टकराएगा, तो क्या तुम मुझे बता सकते हो क्या कि ये इस डायरेक्शन में कितना चला? ये वाला जो डिस्टेंस है इसको मैं एल बोल देता हूं, एल।
क्या मुझे तुम बता सकते हो ये इस डायरेक्शन में एल कितना चला? अरे सर इसकी क्या बात, ये तो बड़ा आसानी से निकल सकता है, ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन ही तो है, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन को चलाने के लिए, चल, में चलने के लिए तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट काम में आएगा। तो सर हम बिल्कुल लिख सकते हैं कि L is equals to U cos theta plus alpha, horizontal component, ठीक है, इनटू time of Flight. यहां से यहां जो time of Flight लगा वो time of Flight, ठीक है। तो इसको मैं ऐसा लिख देता हूं कि वेलोसिटी, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और time of Flight. तो ये आपके पास आ जाएगा u cos theta plus alpha और time of Flight आ जाएगा two u sine theta by g cos alpha इस पर्टिकुलर केस में। अब बताओ क्या मैंने यहां पर ये चीज को लिखने के लिए कुछ, कुछ, कुछ नया किया क्या? कुछ भी नहीं, मैंने जस्ट एक झटके में, है ना, वो चार पांच सेकंड जो लगते हैं वो बस ऐसे ही लगते हैं, वो चार पांच भी मैंने ज्यादा बोल दी। मैंने बस क्या लिखा, ये लिखा, ये लिखा, और ये क्या आ गई मेरे पास एल। सर लेकिन एल आया है आपके पास, हमको तो क्या निकालना था, हमको तो Range चाहिए थी सर, Range, Range चाहिए थी सर जी। तो क्या दिक्कत है यार, ये राइट एंगल ट्रायंगल नहीं दिख रहा क्या तुम्हें? हाँ दिख रहा है सर, ये नब्बे डिग्री दिख रहा है, हाँ दिख रहा है। तो यहां से जरा कॉस अल्फा की वैल्यू लिखना। अच्छा cos alpha, sir cos alpha आ जाएगा अपने पास बेस अपॉन हाइपोटेनियस, पक्की बात? हाँ सर। तो यहां से आपको Range क्या दिख रही है सर? Range हमें दिख रही है एल बाय कॉस अल्फा, पक्का? हाँ अरे सर बिल्कुल। तो कितना आ रहा है सर? ये आ जा रहा है two u square sine theta, two u square sine theta cos theta plus alpha upon g cos alpha ये और कॉस अल्फा यहां का। लो साहब, ये तुम्हारी Range निकल गई। ये समझाने में मुझे टाइम लगा, बाकी मैं क्या करता, मैं सीधे यहां पे बात करता, क्या मैं देखता VH time of Flight और क्या करना है अपॉन कॉस अल्फा, बस खत्म। अब इसको या तो याद रख लो या तुम दो सेकंड लगा के ये रिजल्ट तक पहुंच जाओ, तुम्हारी मर्जी है। याद रखोगे तो ये डेफिनेट सी बात है, कंफ्यूज होते रहोगे। तो मैं तो कह रहा हूं दोनों चीजें कर लो, तुम याद भी रख लो और तुम्हें ये भी पता होना चाहिए कि एक झटके में कैसे निकला। मैं नहीं कह रहा यार तुम वो एकदम लंबा सा मेथड लगाओ कि इस डायरेक्शन में जो है इक्वेशन ऑफ मोशन लगाऊंगा। हाँ वो भी एक तरीका है, वो भी एक तरीका है, लेकिन तो इस तरीके पे जाओ ना जब रिजल्ट सेम ही है। तुम बोलोगे सर वो भी जो तरीका है वो बता दो ना एक बार, लो ये तो समझ में आया होगा। हाँ सर ये समझ में आ गया, तो वो तरीका भी बता दो। तो यार उस तरीके में क्या है, कुछ नहीं है, उस तरीके में जिसमें तुम्हें Range निकालनी होती है किस डायरेक्शन में, ऑब्वियसली प्लेन के अलोंग जो है Range निकालनी है, तो ये वाला कंपोनेंट जो है वो u cos theta है और इस डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जो है वो g sin alpha है। तो अब मैं क्या करूंगा, Range निकालना मतलब S x is equals to U x t plus half a x t square. तो एस एक्स कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा Range के equal, displacement in this direction is equals to range, and u x is what it is, u cos theta, and t जो कि time of Flight है वो आ जाएगा two u sine theta by g cos alpha, और एक्सेलरेशन जो अपोजिट है तो आ जाएगा माइनस का जी साइन अल्फा, और फिर तुम्हारे पास यो time of Flight value पटकना है उसकी, और फिर यहां से सॉल्व कर कुरा के तुम्हारे पास वही रिजल्ट आएगा। अब देखो मैंने क्या बोला था, मुझे याद नहीं है, लेकिन कैसे लिखता हूं मैं वो अपने आप समझ में आता है। अच्छा u ये एंगल थीटा ये एंगल अल्फा, तो मैं लिख दूंगा u cos alpha plus theta, ये हो गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। फिर time of Flight u two u two u y, तो यू वाई इधर स्क्वायर आ गया और इधर क्या आ गया sine theta upon g y upon cos alpha, खत्म। तो ये मैं सीधे सीधे Range लिख दूंगा। इसको जब सॉल्व करोगे ना, इसको कॉमन वॉमन निकाल के यही रिजल्ट आएगा, ठीक है, आई बात समझ में। तो Range का फॉर्मूला तुम्हारी मर्जी है, तुमको कैसे सॉल्व करना है। तो मैंने तो क्या कहा भाई, मेरे पास तो ये है तरीका कि अपना वो u, अब देखो मेरे को टाइम नहीं लगेगा उसको लिखने में, बस मेरे पास बात अगर तुम्हें समझ में आ रही है तो अपने आप बस मैं लिख, जितना जल्दी मैं सोच रहा हूं उतना जल्दी मैं लिख रहा हूं, मेरे को याद नहीं है वो फॉर्मूला, बस मैं लिख रहा हूं उसको, बस लिख रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहां से अपने पास खत्म, वैल्यू रखो, आंसर निकालो, खत्म। इसमें कुछ ज्यादा सोच विचार नहीं करना है। उम्मीद है बात समझ में आई होगी, है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, प्रोसीड कर सकते हो। क्लियर है चीजें? तो एक और सवाल देख लेते हैं। अब जैसे यहां पर क्या बोल रहा है कि अल्फा जो कि प्लेन का इंक्लिनेशन है, थीटा जो कि 53 है, अब आपसे पूछ रहा है find range and maximum height. अब कुछ नहीं करना यार, आपको बस फॉर्मूला लगाना है भाई, फॉर्मूला Maximum Height. तो Maximum Height कितनी आएगी? Maximum Height है अपने पास टू यू वाई, यू वाई कितना है, वो है u sine theta upon g, oh sorry Maximum Height बोल रहा हूं ना मैं, Maximum Height यू वाई का स्क्वायर upon two g y, और जी वाई कितना है? कॉस अल्फा। खत्म खत्म। अब यहां से बस वैल्यू रखो तुम, तो थीटा की जगह क्या रखोगे? थीटा की जगह तुम रखना जितना भी आ रहा है ये, तो अपने पास Maximum Height के लिए ये है अपना टेन, ठीक है। इसको इधर बना दूं क्या मैं पहले एक बार, मतलब जनरली आदत ये डाला करो ऐसे कि जैसे ये तुमने देखा तो तुम क्या करोगे कि अच्छा ये कितना है, ये है अपने पास टेन, ये एंगल कितना है, ये है तिरपन, तो ये कंपोनेंट कितना आ जाएगा, ये कंपोनेंट आ जाएगा छह और ये कंपोनेंट आ जाएगा आठ। ऐसे ग्रेविटी, तो ग्रेविटी भी कितनी है दस, और यहां पर ये एंगल कितना है, ये है थर्टी सेवन, तो ये थर्टी सेवन है तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपके पास आठ और ये आ जाएगा छह। थर्टी सेवन होने पर ये आठ और ये छह। कैसे निकाल रहा हूं मैं, कंपोनेंट्स लेके, कॉस थर्टी सेवन, साइन थर्टी सेवन, इस तरीके से। अब कई जने बोलेंगे सर आप हम जो ऐसे बच्चों के लिए भी तो हर चीज बताएं कि जिनको कुछ नहीं आता, तो भाई ये तो मैं काफी टाइम से बताते आ रहा हूं कंपोनेंट्स कैसे लेने, कॉस कंपोनेंट, साइन कंपोनेंट। तो दस का आठ और ये कितना आ गया छह। अब अगर आप यहां देखोगे तो आपको Maximum Height लिखनी थी ना साहब, हाँ लिखनी तो थी, तो लगाओ Maximum Height कितनी आएगी सर, Maximum Height आ जाएगी अपने पास इसका square upon two g y, ये जो है सर हमारी जो है Maximum Height आ जाएगी यहां से। पक्की बात है? हाँ सर बिल्कुल पक्की बात है। कितनी आई सर, ये इससे कट गया तो ये आ जाएगा चार मीटर, चार मीटर Maximum Height आई। अच्छा ठीक है, Range निकाली जाए, हाँ सर बिल्कुल Range भी निकालेंगे। तो Range कितनी आएगी भाई साहब? सर Range को अगर मैं देखूंगा तो Range निकालने के लिए वही फॉर्मूला लगा देते हैं हम। तो क्या था फॉर्मूला हमारा, टू यू स्क्वायर और फिर कॉस अल्फा प्लस थीटा, और फिर क्या था अपने पास, यहां पर आ रहा था अपने पास sine theta upon g cos square और अल्फा, है ना। इस तरीके से याद रख सकते हो। तो वैल्यू रख दें, हाँ हाँ सर रख दो बिल्कुल। तो एक एक करके रखते जाते हैं वैल्यू। तो क्या क्या आएगा भाई अपने पास सर, यहां पे आ जाएगा टू यू स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर, और फिर मैं लिखूंगा कॉस अल्फा प्लस थीटा, तो ये fifty three plus thirty seven sir ये तो नाइनटी हो गया, और नाइनटी हो गई तो ये वैल्यू जीरो आ गई। तो फिर आगे को लिखने की तो मतलब बनता ही नहीं है, क्योंकि न्यूमरेटर में जीरो तो पूरी वैल्यू क्या आ जाएगी, वो जीरो ही आ जाएगी। अब इस बात को समझना, यहां पर Range क्या आ गई है जीरो। इसका मतलब क्या हो रहा है यहां, ये आनी भी चाहिए थी जीरो। क्यों आनी चाहिए थी जीरो? क्योंकि अगर तुम इसको ढंग से देखोगे तो ये हो क्या रहा है भाई साहब, यहां पर ये जो है चीज ये कुछ ऐसे प्रोजेक्ट कर दी गई है। कैसे ऐसे प्रोजेक्ट कर दी गई है सर, कैसे पता? अरे यार देखो थर्टी सेवन प्लस फिफ्टी थ्री, तो कैसा प्रोजेक्ट कर दिया गया है ऐसा, मतलब ये तो एक्चुअली में Projectile कर भी नहीं रहा, मतलब पैराबोलिक पाथ नहीं है, Projectile तो इसको भी बोलेंगे ही बोलेंगे।
Projectile मोशन मतलब फेंक दिया, और फेंक दिया तो चाहे सीधा फेंक दो कि टेढ़ा फेंक दो। तो एक्चुअली ये तो वर्टिकल, ये तो स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, तो ये यहाँ जाके फाइनली रुक जाएगा, यहाँ जाके इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और वापस ये नीचे आ जाएगा, वापस नीचे आ जाएगा ये। तो अब देखना इंपॉर्टेंट बात, ये कितना था 10, जरा time of Flight निकालना इसके हिसाब से, तो सर ये आ जाएगा टू यू ये वाला बाय ग्रेविटी ये वाली, कितना आ गया 2 सेकेंड। अच्छा पीछे time of Flight निकालना भाई, अच्छा सर पीछे से टाइम, इधर से time of Flight, तो यहाँ से मैं कुछ ऐसा चलता, इस डायरेक्शन की बात करता तो वो आ जाता two U Y by G Y. Sir देखो 2 सेकेंड ही आ रहा है। आ रही है क्या बात समझ में कि यहां पर चाहे वो स्ट्रेट लाइन में जा रहा होगा लेकिन फॉर्मूले तो हमारे अभी भी एकदम सही रिजल्ट दे रहे हैं सर। लेकिन ये एच मैक्स, तो मेरे भाई ये एच मैक्स कौन सा एच मैक्स निकाला है तुमने, ध्यान रखो वो एच मैक्स है प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस। कौन सा डिस्टेंस? प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाली है ये हमने। अच्छा सर, तो जैसे कि अगर मैं तुमसे पूछूं कि बताना ये हाइट कितनी आएगी, तो तुम ये हाइट बड़े आसानी से लिख दोगे इस डायरेक्शन की वेलोसिटी का स्क्वायर अपॉन ये चीज, कटा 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 कटा, कितना आ गया पांच, पांच आ गया, हाँ सर पांच आ गया। ये कितना था भाई साहब अपने पास, ये था तिरपन, तिरपन ही था, हाँ ये तिरपन था, 53। तो अगर ये पांच है और ये 53 है तो ये कितना आएगा, ये आएगा 4। तो जरा देखो ये वाली हाइट क्या 4 आ रही है क्या, हाँ 4 आ रही है। तो समझ रहे हो ना बात, इस तरीके से आप जो है चीजों पे थोड़ा ध्यान रखें। तो बस यहां इंक्लाइंड में कुछ नया आपको सीखना ही नहीं है यार, सब कुछ वही है, सब कुछ वही है। Range का एक डिफरेंट सा फॉर्मूला है तो उसको डिफरेंट से फॉर्मूले को भी जल्दी से याद करने का तरीका बता दिया, तो कुछ नया एक तरीके से सीखना नहीं। बाकी कि अभी हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे एक नया सवाल, और आज का सेशन हम यहीं पे समाप्त करते हैं, है ना, क्योंकि Projectile in Inclined Plane मैं चाहता हूं कि आप लोग जितने भी क्वेश्चंस हैं वो थोड़े अच्छे से लगा लें। और वैसे 4 Lecture में मैं खत्म करने वाला था, लेकिन मैंने सोचा कि यार एक पांचवा Lecture और ले लेंगे। आज का सेशन छोटा ही रखते हैं, जिससे कि अगर आपका बैकलॉग इकट्ठा हो गया है, क्योंकि मैं कमेंट सेक्शन में देख रहा हूं कि बच्चों का बैकलॉग इकट्ठा हो गया है, तो आज का सेशन इसलिए छोटा ही रख रहा हूं मैं। तो ये लास्ट सवाल है, बाकी हम इसको कल खत्म करेंगे। तो यहां पर आपको एक बहुत ही प्यारा सा सवाल दिया गया है। यहां क्या बोला है, find the relationship between alpha and theta such that it strikes perpendicular to the plane. कि ये यहां से अगर इसको फेंका है तो ये परपेंडिकुलर स्ट्राइक करे, तो आपको बताना है कि क्या रिलेशन होगा अल्फा और थीटा में। अब यहां पे सिंपल सी चीज जो आपको देखनी है, तो यहां पे मैं बहुत ही बेसिक से कंसेप्ट यूज करूंगा। जैसा कि मैंने मान लिया कि इसकी स्पीड थी u, ठीक है, तो ये जो डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी वो कितनी होगी, वो होगी u sin theta, obvious सी बात है।
और तुम जानते हो कि अगर ये u sin theta है तो टकराते वक्त इसकी जो वेलोसिटी आएगी v, वो भी कितनी होगी, वो भी u sin theta के इक्वल ही होगी। और ये नेट वेलोसिटी भी है, है कि नहीं? क्योंकि इस डायरेक्शन की वेलोसिटी और इस डायरेक्शन की वेलोसिटी इनिशियल फाइनल सेम रहती है मैग्नीट्यूड वाइज, और ये नेट वेलोसिटी है। तो इस नेट वेलोसिटी के क्या हम कंपोनेंट ले सकते हैं क्या? जी बिल्कुल ले सकते हैं। एक ले सकते हैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, एक ले सकते हैं वर्टिकल कंपोनेंट। ये एंगल जो आएगा अपने पास अल्फा आएगा, तो इसका v का वर्टिकल आएगा v cos alpha और हॉरिजॉन्टल आएगा v sin alpha. तो मैं लिख सकता हूं कि horizontal component is what it is v sin alpha at point B. B को मैं कह देता हूं कि अपना ये जो है वो है फाइनल पॉइंट जहां पे वो टकरा रहा है। अब बी पॉइंट पे अगर ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है तो मैं जानता हूं कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो हर जगह सेम ही रहेगा। मतलब इनिशियली अगर आपने हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकाला तो वो कितना आएगा, वो आएगा u cos alpha plus theta, और वही आपको बाद में भी मिलेगा ही मिलेगा। तो आप इन दोनों को कर सकते हैं इक्वेट, ये आ जाएगा आपका u cos theta plus alpha, और यहां पर जो v है वो आ रहा है आपके पास u sin theta, और यहां पर है sin alpha. ये इससे कैंसिल, इसको सॉल्व करूंगा तो ये आ जाएगा cos theta cos alpha minus का sin theta sin alpha, और इधर आ जाएगा sin theta sin alpha. इसको उधर भेज दो तो ये आ जाएगा cos theta cos alpha, और इसको उधर भेजा तो ये आ जाएगा sin theta sin alpha. ये फॉर्मूला होता है cos A plus B cos A cos B minus sin A sin B। अब यहां से इसको अगर मैं नीचे ले आता हूं या इसको नीचे ले आता हूं तो आपको साफ पता लगता है इधर तो बच गया वन और ये आ गया tan theta और ये आ गया tan alpha. तो यहां से आपके पास this is the relationship between tan theta and tan alpha या theta and alpha, that is tan theta tan alpha is equals to half. तो आज का सेशन जो है दोस्तों हम करेंगे यहीं पे समाप्त। That's it for today's session, और बाकी जो है हम देखेंगे इन द नेक्स्ट सेशन और वहां पर Projectile को हम खत्म करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Bye, take care and have a nice day. Okay.